नमस्कार में दिपक स्वागत करता हूं का ग्यान लेनर्स पर और आज हम exercise 8.4 का question number 5 का 9 और 10 पार्ट देखने वाले हैं class 10 math ठीक है class 10 math का हम देखने वाले है exercise 8.4 यानि के chapter number 8 introduction to technomancy का question number 5 का 9 और 10 पार्ट ये दोनों last पार्ट हैं और बाकी की पार्ट हम बता चुके हैं एक एक पार्ट हमने बताया है अगर आपको समझमन आया हो तो एक बार वो वीडियो आप दुबारा से जरूर देखें और अगर आपको हमारी वीडियो लगातार पसंद आ रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को और share और like करना मत भूलिएगा तो देखते ह आज लास्ट पार्ट 9 और 10 पार्ट को आज देख लेते हैं तो 9 पार्ट क्या कहरा देखिए 9 पार्ट में हम left hand side लिलते हैं taking LHS लिखा हुआ है कॉस एक A माइनस साइने दूसरे ब्रैकेड में सेक A माइनस कॉस A इक्वल टू क्या लाना है वन अपॉन अपॉन टैने प्लस कॉट है ठीक है और वैसे देखिए आप देखिए कि NCRT लिख में हिंट्स लिखी वी है कि left hand side और right hand side को क्या कीजिए separately solve कीजिए आनिकि इसको अ option ही option है कि या तो अब left hand से right hand लिया ओ या right hand से left hand लिया ओ या left hand को कुछ solve करो right hand को भी कुछ solve करो अगर दोनों की value क्या जाती है एक जैसे आज आती है तो आपका बिल्कुल दोनों side क्या है equal है और ये equal ही होती है ध्यानगना ये एक टिग्नोमेंटिक identity की form होती है और identity हमेश sign a फिर दूसरे bracket में आपका sec a minus cos a ये आपका हमने क्या ले लिया left hand side हमने ये ले लिया तो देखिए cos a को किसमें change कीजिए sign में या नहीं कि one upon sin a minus sin a आप ऐसी renders को disturbance ना करें इसको sec को किसमें लिख दो one upon cos a आपको पता है reciprocal होता है sec का cost ठीक है इसको ना करें change अब LCM ले लो यहां नीचे LCM क्या रहे हैं का sin a ठीक है तो इधर हो गया one minus sin into sin sin square a एक bracket में ठीक है यहां क्या आरा LCM में cos a इधर क्या जाएगा आपका one into one one minus cos into cos cos square a ठीक है यह आगया आपका तो one minus sin square a आपको मैंने कई बार identity बता दियोगी और आपको साइद आप आप ही गए होगी कि हम कौन सा formula यूज़ करते हैं यह वाला sin square a plus cos square a एक्वल तो कितना होता है one यह बड़ी famous identity है अगर मुझे यहां पर sin square a चीए तो क्या कर दूँगा मैं one minus cos square a और अगर cos square चीए तो sin square a रख देंगे और one minus cos square के जाके रख देंगे हम लोग sin square a रख देंगे clear और आप पॉन में क्या चल ला है sin a साइन a और cos a देखिए cos a एक power एक पावर कैंजल यहां यह फी दो पावर है तो एक पावर से एक पावर कैंजल तो क्या बचा simplify 소яться simply बचा cos A और sin A अब देखिए आपका right hand side नहीं आया ठीक है right hand side नहीं आया तो आप कौन जो side लीजिए आप right hand side लीजिए आप उसको भी इतना ही करके लिया हो तो समझो बराबर ही होंगे ठीक है right hand side क्या आपका देखिए 1 upon 10 A plus cot A 1 upon 10 A plus cot A तो आपको पता ही है जैसे हमने बता रहा है 90% case के चलता है कि 10 को क्या लिख दो sin upon cos लिख दो यानि कि सारे sin or cos की cot को क्य लिख दो cos A upon sin A ठीक है तो आप LCM लीजिए यहाँ LCM क्या रहा आपका cos A और sin A आपका LCM आ गया cos A sin A ठीक है उपर तो 1 चली रहा है इधर क्या हो जाएगा sin square A और इधर क्या हो जाएगा plus करके cos square A clear और यह प्लट के कहां चल जाएगा आपका उपर यानि कि cos A sin A उपर चलेगा आपका प्लट कर मतलब आप into कीजेगा तो चल जाएगा sin square A प्लस cos square का value कितना होता है 1 तो यहाँ 1 बचातो किसी के नीचे 1 मतलब वही digit वही number आ जाएगा वही चीज आ जाएगा ठीक है निकि equation number 2 हो गई अब देखो equation number 1 क्या है left hand side को करके कितना है cos से sin है और right hand side को भी करके कितना है cos से sin है तो हम बोल सकते हैं कहां से from equation number 1 and equation number second से क्या बोल सकते हैं कि left hand side किसके equal है right hand side के equal है ठीक है तो इस तरह से हमने यह ninth वाला part इसका solve किया और अगर आपको समझ में आ रहा हो तो एक बार दुबारा आप वीडियो देखिए और जहां पे भी दिक्क्त आती है एक बार pause करके उसको डंग से देखिए copy pen लेके बैठिए ठीक है आप चलिए और आप बैठते हम question number 10 की तरह ठीक है इसकी तरह बढ़ते हम अब देखिए यहाँ पे तीन-तीन पार्ट है तो देखो आप left hand second left hand right hand नहीं बोल सकते हैं क्योंकि यहाँ पे तीन-तीन चीज़े देखो यह equal है इसके equal है इसके तो इस तरह से यहाँ पे अब हम क्या नहीं बोल सकते हैं left hand right hand नहीं बोलना से यह अगर देखा जाए तो क्योंकि आप यहाँ पे तीन-तीन पार्ट आपको दिख रहे होंगे, कि तीन-तीन पार्ट यहां पे solve किये होगे, ठीके, तो देखिए, इसको हम कैसे solve करते हैं, देखिए, यह हमारे पास, यह first term माल लो, और इसे माल लिजे, आप कौन से term, that is our second term, और यह आपका third term होगया, ठीके, तो देखते हैं, इसको करके देखते हैं, पहले हम first term को करके देखते हैं, first term कितना रहा है, ठीके, तो देखते हैं, 1 plus 10 square a, अपन में आपका 1 plus 4 square a, राइट, तो देखिए, आपको यह identity में बताया होगा, मैंने, कि भाई, 1 plus 10 square a, किसके कोल होता है, आपका, sec square a, कितना होता है, sec square, यह मैंने identity में आपको बता रहा है, और 1 plus 10 square a क्या हो गया, sec square a, और ऐसी 1 plus 4 square a क्या होता है, cos square, यह identity का हमने use किया, ठीक है, तो sec square a, upon cos square a, अब देखिए, sec को लिख दो, 1 upon cos, क्योंकि हमको पता, sec square a क्योंकि होता है, cos square है, तो square किजिएगा, नीचे, cos से किसका reciprocal है, sin का, यानिकि 1 upon sin square a, अब देखिए, 1 upon cos square a, यह पलट जाएगा, यानिकि into में हो जाएगा, sin square a upon 1, ठीक है, यह आपका ऐसी रहेगा, और यह दोनों अपस में पलट जाएगे, अब sin square into 1 से किजिएगा, तो कितना आएगा आपका, sin square a upon में कितना आएगा, देखिए आपको, cos square a into 1 करेंगे, तो कितना आएगा आपका, that is a cos square a, ठीक है, अब sin upon cos, तो sin upon cos क्यों होता है, आपका 10 होता है, square है, तो हम भी क्या कर देंगे, square कर देंगे, देखिए कौन सा term आगया आपका, third term आगया, यनि कि आपने first term को solve किया, और क्या आगया, third term आगया, यनि कि आपका आगया, third वाला जो यह term से, ठीक है, third वाला term आगया आपका, clear, यानि कि यह आगया, अब ऐसी आप second term को भी किजिए, second term को लेते हैं, second वाला जो हमारे पास, force ने उसको लेते हैं, क्या है, one minus, one minus ten a, upon में है, one minus cot a, clear, का whole square, देखिए, आप क्या लिखिए, ten को क्या लिख दीजिए, sign upon cos लिख दीजिए, upon में cot को के लिख दीजिए, cos upon sign लिख दीजिए, ठीके, cos a upon sign a लिख दीजिए, clear, अब यह आपका क्या चल ला है, whole square चल ला, यहाँ LCM लिलो, यहाँ भी क्या लिलो, LCM, तो LCM क्या रापका है, यहाँ पर, cos a, इधर हो जाएगा आपका, cos a minus sign a, cos a minus sign a, और नीचे भी LCM लिख आएगा, आपका sign a, तो क्या होगे आपका इधर, cross multiply करोगे, तो sign a minus, cos a आपका हो जाएगा, और का whole, square आप कीजिएगा, ठीके इस तरह से, square आपका चली रापर से, done, चली है, तो आप इसको पल्टी मार दीजिए, अब जैसे हम हर बार बोलते हैं, कि cos a minus क्या है, sign a upon में क्या है, cos a, ये दोनों प्रड़ जाएगे, यानि कि हो जाएगा, sign a upon में क्या हो जाएगा, sign a minus, cos a, clear, चली है, ये आपका whole square चलना है, अब दीखिए, ये दोनों लगबग मुझे एक जैसे दिख रहे हैं, बस फरक किसका हो रहा, आगे पीछे minus में हो रहे हैं, यानि कि यहाँ यह minus है, और यहाँ यह plus का, यह minus का और यह plus का, बस इसका फरक है, तो आप यहाँ से minus common ले लो, या यहाँ से minus common ले, चलो यहीं से minus common ले लो, तो minus जब common आएगा, तो किसके अंदर रहेगा, bracket के अंदर रहेगा, तो minus common लीजिए, तो क्या बचा आपका यहाँ, यह sin किसका हो जाएगा, plus का, और cos किसका हो जाएगा, minus का, upon में के चला आपका, cos A, ध्यान दखिए गया, into में sin A, और upon में के चला आपका, sin A minus cos A, का whole square चला, आप देखे, sin A minus cos A, same चीज़े, sin A minus cos A, same चीज़े, आपका क्या बचा, sin upon cos, तो यह आपका बच गया, कितना, देखे, आपका बच गया, bracket के अंदर ध्याना, bracket के अंदर, minus में, sin A upon cos A, आपका बच गया, ठीक है, का whole square, sin upon cos क्या होता आपका, 10 square A, और minus का square तो क्या होता है, प्लस होता है, तो 10 square आ गया, यानि कि मैंने first term को भी solve किया, तो आ क्या रहा है, 10 square, और second term को भी solve किया, तो क्या आ रहा है, देखिए, वो भी 10 square ही आ रहा है, तो कहने का मतलब, ये तीनों भी आपस में क्या है, equal में है, ठीक है, तो इस तरह से हमने, ये भी 10 square लिया है, और इसको solve करके भी 10 square लिया, तो इस तरह से हमने, ये जो exercise थी 8.4, और उसका 5th question का last 2 part कर लिया, हमने 9th और 10th part, और इसी के साथ आपका ये टिग्नोमेंट्री का, जो पूरा chapter है, हमने एक एक question करके, पूरा detail में बता दिया, और I hope आपको हमारी वीडियो ये भी पसंद आई हो, तो पसंद आए हो तो अपने friend को share और subscribe करना, ना भूले channel को और like जरूर कर दे एक बार, धन्यवास, thank you so much for watching this video,